मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में सात वर्षीय बच्ची के साथ हुई रेप जैसी दरिंदगी करने वाले दोनों आरोपियों को अदालत ने दोनों आरोपियों इरफान और आसिफ को दोषी करार देते हुए फांसी की सजा सुनाई है। लोक अभियोजक बी एस ठाकुर ने बलात्कार के दोनों आरोपी इरफान और आसिफ को फांसी की सजा सुनाई है। गौरतलब है कि मंदसौर में इस आठ वर्षीय बच्ची को 26 जून की शाम लड्डू खिलाने का लालच देकर उस वक्त अगवा किया गया था जब वह स्कूल की छुट्टी के बाद पैदल अपने घर जा रही थी। सामूहिक बलात्कार के बाद कक्षा तीन की इस छात्रा को जान से मारने की नीयत से उस पर चाकू से हमला भी किया गया था। 27 जून की सुबह शहर के बस स्टैंड के पास झाड़ियों में लहूलुहान हालत में मिली थी। इस मामले में पुलिस 48 घंटे में इरफान एवं आसिफ को गिरफ्तार कर लिया था। ठाकुर ने बताया कि मध्य प्रदेश पुलिस के विशेष जांच दल एसआईटी ने दोनों आरोपियों पर भादंवि की धारा तीन सौ डी, सामूहिक बलात्कार तीन सौ छिहत्तर, दो एन तीन सौ छियासठ, अपहरण तीन सौ तिरसठ, अपहरण के दंड एवं पॉक्सो एक्ट से संबंधित धाराओं के तहत 10 जुलाई को आरोप पत्र दाखिल किया था। घटना के मात्र पंद्रहवें दिन दाखिल किए गए इस आरोप पत्र में 350 से अधिक पेज एवं प्रमाण के लिए करीब 100 दस्तावेज थे। इसमें डॉक्टरों सहित बानवे गवाहों के बयान भी दर्ज थे। इसके अलावा इस आरोप पत्र के साथ अदालत में 50 चीजें भी पेश की गई हैं, जिनमें आरोपियों इरफान एवं आसिफ द्वारा बच्ची को जान से मारने की नीयत से उस पर हमला करने वाले चाकू एवं कपड़े भी शामिल थे। इस अमानवीय घटना के बाद मंदसौर सहित पूरे मध्य प्रदेश में आरोपियों को तुरंत फांसी देने की मांग करते हुए लोगों ने विरोध प्रदर्शन किए थे।